दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका DU GEMOLOGY के Diamond एजुकेशन प्रोग्राम में। पिछले video में मैंने आपको बताया था कि रिपोर्ट और सर्टिफिकेट इन दोनों में अंतर क्या होता है। आपको पता लगा कि रिपोर्ट जो है ये ओपिनियन है और किसी चीज़ का सर्टिफिकेट का मतलब वो फिक्स हो गया। तो चलिए, क्योंकि आप हैबिचुअल हैं इसको सर्टिफिकेट सुनने के लिए, तो मैं भी इसको सर्टिफिकेट ही बोलता हूं। और आज हम समझेंगे एक सर्टिफिकेट में होता क्या है, मतलब कि एक रिपोर्ट में होता क्या है, क्या-क्या चीज़ें देखी जाती है। तो पहले आपको बता दूं, वर्ल्ड वाइड में सबसे बड़ा जो लैब है वह है G I A, Gemological Institute of America. इसी की रिपोर्ट सबसे ज्यादा चलती है। लेकिन इंडिया में जी आई ए के साथ साथ आई जी आई भी चलता है, मतलब इंटरनेशनल जेमोलॉजिकल इंस्टीट्यूट। अब दोनों में अंतर है, दोनों के अपने अपने स्टैंडर्ड्स हैं। अच्छा, पहला हमें यह समझना पड़ेगा, जब भी हम कहते हैं इंटरनेशनल स्टैंडर्ड तो ये कोई इंटरनेशनल फिक्स स्टैंडर्ड नहीं है। हर एक ऑर्गेनाइजेशन का अपना अपना स्टैंडर्ड होता है। जैसे जी आई ए का अपना स्टैंडर्ड है, आई जी आई का उनका अपना स्टैंडर्ड है। अब अक्सर आपने सुना होगा कि आपने एक Diamond जी आई ए में भेजा और वो एक पर्टिकुलर कलर में आया, फॉर एग्जांपल वो आई कलर में आया, आई कलर ग्रेड में वो Diamond फॉल करता है, और उसी Diamond को जब आप आई जी आई में देते हैं तो कलर ग्रेड कुछ और आता है। ज्यादातर लोग यही कहते हैं कि वो आई है तो जे आ जाएगा, पर जरूरी नहीं कि आई हमेशा जे ही आएगा, थोड़ा नीचे आ सकता है या वही भी आ सकता है, क्योंकि दोनों के अपने अपने स्टैंडर्ड्स हैं। मतलब कि जी आई ए अपने स्टैंडर्ड के अनुसार ग्रेड करती है, आई जी आई अपने स्टैंडर्ड के अनुसार ग्रेड करती है। तो आज हम समझेंगे जी आई ए का रिपोर्ट। तो चलिए समझते हैं रिपोर्ट को। ये एक जी आई ए रिपोर्ट है। इसमें सबसे ऊपर आपको दिख रहा है डेट, मतलब ये डेट क्या है? यह है डेट ऑफ इशू, जिस डेट पर रिपोर्ट को इशू किया गया है, निकाला गया है। ये डेट वो नहीं है जो Diamond को माइनिंग किया गया था या तराशा गया था, ये डेट है issue date for the report. अच्छा, इसके नीचे जो है यह है रिपोर्ट नंबर। अच्छा, यहां भी आप देखेंगे यहां पर रिपोर्ट नंबर लिखा हुआ है, यहां पर सर्टिफिकेट नंबर नहीं लिखा हुआ है, रिपोर्ट नंबर लिखा हुआ है। तो ये रिपोर्ट नंबर है। इस नंबर से आप जब जी आई ए के वेबसाइट पे जाएंगे तो इस रिपोर्ट को सर्च भी कर सकते हैं, आपको ऑनलाइन मिल जाएगा, दिख जाएगा। इसके नीचे आपको दिख रहा है Shape and Cut. इस Diamond का Shape and Cut क्या है? राउंड ब्रिलियंट, मतलब इसका शेप राउंड है और कटिंग स्टाइल ब्रिलियंट है। मैं आपको बता दूं, ये Shape and Cut के ऊपर मैंने पहले भी एक video बनाया हुआ है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से click करके आप उस video को भी देख लीजिए, उसमें Shape and Cut क्या होता है ये आपको आराम से मालूम पड़ जाएगा। तो ये Diamond क्या है? Round brilliant, round shape and brilliant cutting style. इसके बाद है मेजरमेंट। ये मेजरमेंट क्या है? ये डायमेंशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। पूरा जो कट ग्रेड है इस मेजरमेंट पर निर्भर करता है। इसमें देखिए, यह है मिनिमम डायमीटर, यह मैक्सिमम डायमीटर और यह है डेप्थ।
Minimum diameter, maximum diameter, depth, ये क्या होता है? देखिए, Diamond गोल है 360 डिग्री, इसके डायमीटर को जब नापते हैं तो हमें 180 रीडिंग मिलती है। मतलब हर एक डिग्री के बाद इसको मेजर किया जाए तो 180 रीडिंग मिलते हैं। इन 180 रीडिंग्स में से जो रीडिंग सबसे छोटा होगा और जो रीडिंग सबसे बड़ा होगा उन दोनों को रिकॉर्ड किया जाता है। अगर ये रीडिंग बहुत पास-पास है, इसका मतलब है ये Diamond परफेक्ट गोलाई है, और ये रीडिंग जितनी दूर होंगे, इससे क्या मिलता है समझ में कि ये Diamond गोलाई सही नहीं है, राउंडिंग सही नहीं है। तो मिनिमम डायमीटर और मैक्सिमम डायमीटर से हमें सीधा अंदाजा मिल जाता है कि इसकी गोलाई कैसी है। डेप्थ, यह है डेप्थ। डेप्थ मतलब है टेबल से लेके क्यूलेट तक की टोटल डिस्टेंस। तो चलिए इस Diamond के डायमेंशन को समझते हैं। इसका मिनिमम डायमीटर कितना है? 6.75। मैक्सिमम डायमीटर कितना है? 6.78। और डेप्थ कितना है? 4.23। तो मिनिमम, मैक्सिमम और डेप्थ। अच्छा, यहां देखिए 6.75 और 6.78, इन दोनों में डिफरेंस कितना है? 0.03 mm। कितना बारीक सा डिफरेंस है, 0.03 mm। ये क्या शो करता है कि Diamond की गोलाई परफेक्ट है, बहुत बढ़िया गोलाई है। नेक्ड आई से तो बिल्कुल आपको गोलाई नजर ही आ रहा है। मशीन भी क्या बोलती है, सिर्फ इतना सा फर्क है। कई बार रिपोर्ट में ऐसा भी होता है कि यहाँ 6.75 तो है और मैक्सिमम 6.82 आ गया, 95 आ गया, इतना डिफरेंस भी आ जाता है। तो इस डिफरेंस को देख के हम समझ सकते हैं कि गोलाई कैसा है। तो मेजरमेंट देख के हम समझ जाते हैं गोलाई कैसा है। फिर मेजरमेंट का और एक इस्तेमाल है, आपने टॉप्स बनाना है, दोनों सेम डायमीटर होना चाहिए, तो वो डायमीटर भी मेजरमेंट से मालूम पड़ता है। तो जब भी जोड़ी देखा जाता है सबसे पहले मेजरमेंट देखा जाता है कि इसकी मेजरमेंट कैसी है, मिनिमम, मैक्सिमम और डेप्थ। डेप्थ का इस्तेमाल किसी और जगह में होता है। फिलहाल इस वक्त सिर्फ मैं, मैं, अ, गर्डल की बात करता हूं, मैं डायमीटर की बात कर रहा हूं। मिनिमम और मैक्सिमम इन दोनों को रिकॉर्ड किया जाता है। सिर्फ 180 रीडिंग्स में से सिर्फ मिनिमम और मैक्सिमम को रिकॉर्ड किया जाता है, बाकी सबको रिकॉर्ड नहीं किया जाता है। और इन दोनों का जो एवरेज होता है इसे कहते हैं एवरेज गर्डल डायमीटर। मैं फिर से कह दूं, मिनिमम डायमीटर और मैक्सिमम डायमीटर, इन दोनों का जो एवरेज होता है इसे कहते हैं एवरेज गर्डल डायमीटर। और पूरा का पूरा Cut Grade इस A G D average girdle diameter पे निर्भर करता है। आगे चलकर हम थोड़ी देर में आपको समझाऊंगा कि AGD पे कैसे ये Cut Grade डिपेंड करता है। अच्छा, अब देखते हैं डेप्थ। इस Diamond में डेप्थ कितना है? 4.23। ये 4.23 क्या है? मिलीमीटर्स में है। मैं आपको बता दूं, Diamond को जो मेजर किया जाता है ये मिलीमीटर्स में ही किया जाता है, सेंटीमीटर में या किसी और किसी भी यूनिट में नहीं किया जाता, मिलीमीटर्स में किया जाता है। तो seven five, six point seven eight, four point two three, ये हो गया dimension, minimum diameter, maximum diameter and depth in millimetres. तो चलिए अब हम उस फेमस हिस्सों को समझते हैं जो हर ग्राहक देखना चाहता है कि four C, cut, clarity, colour और कैरेट वेट। ये फोर सी में से कभी कोई कहते हैं कि कलर ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कोई कहते हैं क्लैरिटी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कोई कहता है वजन ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मतलब कि कैरेट वेट। लेकिन चारों के चारों इक्वल इंपॉर्टेंट है अलग अलग कंडीशंस के साथ। तो इस रिपोर्ट में देखते हैं वजन क्या है। यह है 1.19, एक कैरेट 19 सेंट। तो पहले इस एक कैरेट 19 सेंट को समझ लेते हैं ये क्या है। जैसे देखिए पैसा और रुपया, इसका संबंध क्या होता है? 100 पैसे में एक रुपए, आपको पता ही है। वैसे ही 100 सेंट में एक carat, 100 cents equals to 1 carat. तो यहां पे एक कैरेट 19 सेंट, समझ में आ गया। अच्छा, विदेशों में डॉलर और सेंट का हिसाब रहता है, यहां पे ऐसा पैसा और रुपया बोलते हैं, इसलिए वहां पे पॉइंट शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। इसीलिए कई बार हम सेंट को पॉइंट भी बोलते हैं। तो हम बोलते हैं जी एक कैरेट, एक कैरेट 19 पॉइंट, ऐसा भी बोल सकते हैं। तो कैरेट और सेंट, इन दोनों शब्दों का मतलब समझ में आ गया, एक कैरेट और 19 सेंट। अच्छा, अगर मैं मान लीजिए मैं लिखता हूं पॉइंट फाइव जीरो सिटी, इसको मैं तीन तरीके से बोल सकता हूं, पॉइंट फाइव जीरो कैरेट या 50 सेंट या 50 पॉइंट या 50 पॉइंटर। तो पॉइंट, सेंट और कैरेट, इसका संबंध जुड़ता है यहां पे। तो ये Diamond है एक कैरेट 19 सेंट का। इसके बाद हम देखते हैं कलर। कलर क्या है? F colour. Colour grade total 23 होते हैं एक नॉर्मल कलर रेंज के लिए। तो सबसे अच्छा कलर क्या है? डी। ए बी सी कुछ नहीं होता, डी से शुरू होता है। तो D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z, colour Z पे जाके खत्म होता है। मार्केट में कई लोग बोलते हैं कलर एम पे खत्म होता है, तो ये गलतफहमी है, कलर एम पे खत्म नहीं होता, कलर जेड पे खत्म होता है। क्या है कि कुछ प्राइसिंग करने वाले या फिर ज्यादातर जो मार्केट में बिकता है वो एम के ऊपर सर्टिफाइड बिकता है, एम के नीचे नॉन सर्टिफाइड बिकता है। तो लोगों ने क्योंकि एम से नीचे वाले कलर के सर्टिफिकेट्स या रिपोर्ट्स ज्यादा नहीं देखा हुआ है, उनको लगता है कि M is benchmark, M, M में जाके खत्म हो जाता है। तो ऐसा नहीं है, कलर खत्म होता है जेड पे, एम पर खत्म नहीं होता। यह भी एक मिथ है।
तो इस Diamond का कलर क्या है? एफ कलर, मतलब कि ऊपर से लेके तीन नंबर डी ई के बाद ये एफ कलर। अच्छा, इसके बाद हम देखते हैं क्लैरिटी। क्लैरिटी क्या है? V S one. Clarity grade में टोटल 11 ग्रेड्स होते हैं और इन 11 ग्रेड्स को 5 ग्रुप्स में बताए गए हैं। तो मैं अभी पहले 5 ग्रुप्स का नाम बता दूं, इनको हम अलग वीडियोस बनाएंगे, डिटेल में समझेंगे, लेकिन फिलहाल मैं शॉर्ट में आपको बता दूं पांचों ग्रुप्स के नाम। पहला ग्रुप है एफ एल ग्रुप, दूसरा ग्रुप है वी वी एस ग्रुप, तीसरा ग्रुप है वी एस ग्रुप, चौथा ग्रुप है एस आई ग्रुप और पांचवा ग्रुप है आई ग्रुप। तो एफ एल में दो टुकड़े हो गए, flawless and internally flawless. V V S के भी दो टुकड़े हैं, V V S one, V V S two. V S में V S one, V S two, S I के S I one, S I two और आई ग्रेड के I one, I two, I three. कई लोग एस आई थ्री भी बोलते हैं, but G I A, I G I कोई भी ऐसे ऑर्गेनाइजेशन ये एस आई थ्री रिपोर्ट नहीं देते। एस आई थ्री नहीं होता। एस आई थ्री आप रख सकते हैं अपने आप से, लेकिन एस आई थ्री का रिपोर्ट कभी आपने नहीं देखा होगा। अगला जो ग्रेड है वो है कट। इस रिपोर्ट में क्या दिख रहा है आपको? Excellent cut. तो कट ग्रेड में 5 ग्रेड्स होते हैं, excellent, very good, good, fair, poor, जिसमें से ये सबसे ऊपर वाला ग्रेड है एक्सीलेंट ग्रेड। तो ये रहे 4 सीज, जिसमें कट, क्लैरिटी, कलर और कैरेट वेट, ये चारों एक जगह इकट्ठे यहां पे मेंशन्ड होता है। अब हम जाते हैं इसके नीचे, यह है एडिशनल ग्रेडिंग इंफॉर्मेशन। इसमें 3 चीजें लिखी होती हैं, पॉलिश, सिमेट्री और फ्लोरोसेंस। पॉलिश और सिमेट्री की रेटिंग्स लिखी होती हैं, ग्रेडिंग नहीं। ये रेटिंग क्या है मैं बाद में आपको समझाऊंगा किसी दूसरे वीडियो में। फिलहाल समझ लीजिए इसमें कि पॉलिश जो है यह है एक्सीलेंट और इस Diamond का सिमेट्री भी है एक्सीलेंट। फ्लोरोसेंस जो है इसके भी 5 डिग्रीज होते हैं जी आई ए स्टैंडर्ड के अनुसार, none, faint, medium, strong and very strong. तो अब हम समझते हैं प्रोपोर्शंस। ये प्रोपोर्शंस क्या है, चलिए एक फिगर देखते हैं। ये वाला, ये देख के थोड़ा स्ट्रेस पड़ता है, कंफ्यूजन होता है, ये एंगल, प्रोपोर्शन, डिग्रीज क्या क्या लिखा हुआ है, सारा का सारा सीक्रेट इसमें है। इस Diamond का कट ग्रेड कैसा है ये पूरा सीक्रेट इसमें है, इन प्रोपोर्शंस में है। जैसे एक डॉक्टर अल्ट्रासाउंड का रिपोर्ट देख के समझ जाता है कि पेट में क्या दिक्कत है, कहां पे गड़बड़ी है, वैसे ही एक Diamond ग्रेडर या Diamond एक्सपर्ट सिर्फ इस हिस्से को देख के समझ जाएगा Diamond का कट कैसा है, वो गट्टा है, पलचा है, मोटा है, काला पड़ता हुआ है, कैसा है, ये हिस्सा समझ जाएगा। तो चलिए आज आपको राज समझाता हूं कि इसे देख के क्या समझा जाता है। मैंने पिछले एक video में आपको कहा था 18 Parameters of Cut Grade. उसमें कहा था कि 12 पैरामीटर्स रिपोर्ट में लिखे होते हैं और 6 पैरामीटर्स रिपोर्ट, रिपोर्ट में लिखे हुए नहीं होते हैं। तो यहां पे मिलेंगे आपको वो 10 पैरामीटर्स और 2 हैं पॉलिश और सिमेट्री जो मैंने पहले कहा था। तो चलिए इनमें से सबसे ऊपर समझते हैं ये 56%। ये 56% क्या है? यह है टेबल परसेंटेज। टेबल परसेंटेज मतलब आप उस 18 पैरामीटर वाले वीडियो को आपने देखा था, टेबल छोटा बड़ा हो रहा था, जिसमें से मैंने आपको दिखाया था, यह है 56%। अच्छा, जब भी मैंने कहा 56% तो किसका 56%? 100% क्या है? AGD, एवरेज गर्डल डायमीटर। पूरे Diamond को एजीडी से कंपेयर किया जाता है, डायमीटर से कंपेयर किया जाता है, गर्डल डायमीटर से कंपेयर किया जाता है। तो ये 56% क्या है? टेबल परसेंटेज है। किसका 56%? डायमीटर का 56%, एजीडी का 56%। तो अगला देखते हैं 50%। ये जो 50% लिखा है ये क्या है? ये है star facet length percentage, star facet की लंबाई। तो जो टेबल से लेके गर्डल की दूरी है, इस दूरी से कितना ये गर्डल की तरफ आ रहा है, इसे कहते हैं स्टार फैसेट लेंथ परसेंटेज। ये इस Diamond में 50% है। तो चलिए अब देखते हैं ये जो 36.5 डिग्री लिखा हुआ है ये क्या है? ये 36.5 डिग्री है क्राउन एंगल। क्राउन एंगल क्या होता है? गर्डल प्लेन और बेजल फैसेट के जो एंगल बनता है इसे क्राउन एंगल बोलते हैं। हम क्राउन एंगल को या हर एक पैरामीटर को अलग से समझेंगे डिटेल में, फिलहाल सिर्फ शॉर्ट में ये समझ लीजिए कि गर्डल प्लेन और बेजल फैसेट का जो एंगल बनता है उसे कहते हैं क्राउन एंगल, और इस Diamond में यह है 36.5 डिग्री। अच्छा, ये जो 16.5 आप देख रहे हैं ये है क्राउन हाइट। क्राउन हाइट क्या होता है? गर्डल प्लेन से लेके टेबल की जो दूरी होती है इसे कहते हैं क्राउन हाइट। अच्छा, ये 16.5% तो है, 100% क्या है? तो यहां बता दूं, बहुत लोग गलत समझते हैं कि टोटल डेप्थ का 16.5% ये नहीं होता। टोटल डेप्थ का 16.5% नहीं है, ये है एजीडी का 16.5%, एवरेज गर्डल डायमीटर का 16.5%। तो चलिए रुक के एक बार ये समझ लेते हैं, इस Diamond में एजीडी है क्या? आपको याद है अभी थोड़ी देर पहले मैंने कहा था minimum diameter, maximum diameter divide by 2 AGD, उस एजीडी का 16.5%। तो अब हम समझते हैं गर्डल। मैंने वो कहा था कि गर्डल को हम दो बार देखते हैं, एक्चुअली तीन बार देखते हैं, पर फिलहाल मैं सिर्फ दो ही बार की बात करता हूं। एक है गर्डल थिकनेस और एक है गर्डल थिकनेस परसेंटेज। तो जब हम गर्डल थिकनेस देखते हैं तो क्या देखते हैं? Valley part. तो यहाँ पे वैली पार्ट की थिकनेस क्या है? मीडियम। इसमें मिनिमम टू मैक्सिमम देखते हैं क्योंकि 16 के 16 वैली पार्ट ही मीडियम है, तो इसमें सिर्फ मीडियम लिखा हुआ है। अच्छा, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ फैसेटेड। फैसेटेड का मतलब है कि गर्डल की अपीयरेंस कैसी है। गर्डल फैसेटेड है। गर्डल तीन तरह के होते हैं, गर्डल की अपीयरेंस तीन तरह की होती है। एक होता है फैसेटेड, एक होता है ब्रूटेड, एक होता है पॉलिश्ड, जिसमें से यह है फैसेटेड। छोटे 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 फैसेट्स आपको नजर आएंगे गर्डल।
गर्डल थिकनेस परसेंटेज कितना है? 3.5%। तो ये गर्डल थिकनेस परसेंटेज क्या होता है? हिल्स, मेन हिल्स की थिकनेस। अब हम समझते हैं पवेलियन डेप्थ को। यहाँ देखिए ये 43% लिखा हुआ है और यहाँ पे ये 40.6 डिग्री लिखा हुआ है। ये 43 और 40.6 डिग्री क्या है? 43% है पवेलियन डेप्थ। पवेलियन डेप्थ क्या है? गर्डल से लेके क्यूलेट तक की जो दूरी है इसे कहते हैं पवेलियन डेप्थ। और पवेलियन एंगल क्या है? 40.6 डिग्री, इसे डिग्री में कहा जाएगा, तो ये 40.6 डिग्री। अच्छा, मैं आपको बता दूं, यहाँ पे पवेलियन डेप्थ रिपोर्ट में लिखा तो रहता है, पर पवेलियन डेप्थ अपने आप में कोई पैरामीटर नहीं होता, पवेलियन एंगल होता है। अब हम समझते हैं लोअर गर्डल। यहाँ जो 80% आपको नजर आ रहा है ये है लोअर गर्डल। अच्छा, ये जो 80% है लोअर गर्डल, जब हम 80% कहते हैं ये एचडी का 80% नहीं होता, ये गर्डल से लेके क्यूलेट तक की जो टोटल दूरी है उसका 80% होता है। इन टॉपिक को बाद में आराम से दूसरे वीडियोस में भी देखेंगे। और यहाँ पे है क्यूलेट, छोटा सा पॉइंट है क्यूलेट। क्यूलेट है नन, इस Diamond में क्यूलेट नहीं है। इस क्यूलेट के ऊपर भी नियम है जी, जीआई का अलग नियम है, आईजीआई का अलग नियम है, इनके भाषा अलग है, शब्द अलग है। जीआई में बोलते हैं नन है, तो यही रिपोर्ट अगर आईजीआई का देखते तो कहते हैं पॉइंटेड है। तो इसको भी अलग वीडियोस में समझेंगे हम। अच्छा, यहाँ पे आप देखिए टोटल डेप्थ जो कि 62.5% है, इस पर गौर कीजिएगा, इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा। टोटल डेप्थ 62.5%, टोटल डेप्थ तो 60% होता है, उसको हम अच्छा मानते हैं। 60 से कम हुआ तो भी अच्छा, ज़्यादा हुआ तो भी अच्छा, लेकिन थोड़ा बहुत। इसके रेंजेस हैं, जीआई का अलग रेंज है, आईजीआई का अलग रेंज है। तो 62.5 ये शो करता है कि इस पीस में हल्का गट्टापन है। गट्टापन मतलब डायमीटर हल्का सा छोटा है, जितना होना चाहिए फैलावट उतना फैलावट नहीं है। तो 60 से जितना ऊपर जाएगा इसकी फैलावट कम होती जाएगी। तो यहाँ ये सारे कट पैरामीटर्स के डिटेल्स दिए हुए हैं, इनसे हम समझ जाते हैं कि Diamond का कट कैसा है। पवेलियन डेप्थ अगर लंबा होगा तो कलौसी आएगा, कालापन आएगा, क्राउन शैलो होगा तो कालापन आएगा, गर्डल की थिकनेस कैसी है, टोटल डेप्थ से ये समझ में आता है कि ये गट्टा है कि पलचा है। तो ये हमारा है अल्ट्रासाउंड का रिपोर्ट, बिना पेशेंट को देखे, बिना Diamond को देखे, जैसे अल्ट्रासाउंड के रिपोर्ट से मालूम पड़ जाता है बीमारी कैसी है, वैसा ही इस रिपोर्ट के इस हिस्से में देख के मालूम पड़ जाए कि Diamond में कालापन है या नहीं, गट्टापन है या नहीं, खराबी है तो कैसा है, सिमेट्री कैसा है, पॉलिश कैसा है, सब कुछ एक ग्रेडर इमेजिन कर सकता है सिर्फ एक रिपोर्ट को देखकर। तो चलिए अब हम आते हैं रिपोर्ट के राइट हैंड साइड के नीचे के हिस्से में। यहां आप देख रहे हैं ये है क्लैरिटी कैरेक्टरिस्टिक्स। इस Diamond में कौन-कौन से इंक्लूजन्स हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत लोग ना इसके, इस, इसके इंपॉर्टेंस को समझते नहीं है। यह है main identification feature of the diamond. देखिए दो Diamond का मेजरमेंट सेम हो सकता है, दो Diamond का टेबल परसेंटेज सेम हो सकता है, क्राउन एंगल प्रोपोर्शन सेम हो सकता है, कलर सेम हो सकता है, क्लैरिटी सेम हो सकता है, कट सेम हो सकता है, लेकिन इंक्लूजन सेम जगह पे आ जाए, वही इंक्लूजन आ जाए, ये नामुमकिन जैसा है। होता है वीवीएस वन में या और ऊंचे क्वालिटी में जिसमें बहुत छोटे होते हैं उसमें शायद दिक्कत आ सकती है, लेकिन जिसमें भी प्लॉटिंग में या क्लैरिटी सिंबल्स या इंक्लूजन्स हैं उसमें नहीं दिक्कत आ सकती, आराम से पहचान सकते हैं। जैसे इंसान का थंब इंप्रेशन होता है, हर व्यक्ति का अलग अलग थंब इंप्रेशन होता है, पहचान सकते हैं किसका कौन सा है, वैसे ही ये सिंबल्स हैं। तो देखते हैं इस Diamond में कौन कौन से सिंबल्स हैं, कौन कौन से इंक्लूजन्स हैं। इसमें है क्रिस्टल, क्लाउड, नीडल और पिन पॉइंट, ये चार तरह के इंक्लूजन्स हैं। अच्छा, ये चार इंक्लूजन है, इसका मतलब ये मत समझ लीजिएगा कि ये ग्रेड नीचे है या खराब है, इसका अलग इंपॉर्टेंस है और इसमें भी बहुत सारी भ्रांतियां हैं। लोग समझते हैं कि ज़्यादा लाल लाल निशान आ जाना मतलब Diamond खराब है। इसके ऊपर तो मैं एक बहुत बढ़िया वीडियो बनाना चाहता हूँ और ये सारी भ्रांतियां तोड़ना चाहता हूँ। देखिए, वी वी एस वन जो सबसे अच्छी क्लैरिटी ग्रेड का होता है, हो सकता है उसमें निशान ज़्यादा हो, लाल निशान, और उससे नीचे वी वी एस टू या मान लीजिए वी एस वन, कोई ऐसा Diamond मैं आपको दिखा दूंगा, उसका रिपोर्ट दिखाऊंगा मैं आपको ज़रूर, जिसमें लाल निशान कम है। तो ये लाल निशान के चक्कर में कई बार ग्राहक जो है सोचते हैं कि हीरा खराब है। ये बहुत बड़ा मिथ है, इसको समझना है। कहीं ऐसा ना हो कि आप एक अच्छे Diamond को छोड़ रहे हैं ये लाल निशान के चक्कर में। इसका इंपॉर्टेंस कुछ और है, इसका इंपॉर्टेंस, इसका क्लैरिटी ग्रेड से कोई संबंध नहीं है। मैं फिर से बोल दूं, बहुत अनाड़ी लोग ये सोचते हैं कि ये प्लॉटिंग में लाल लाल निशान आ गया ज़्यादा तो क्लैरिटी ग्रेड खराब है। जी नहीं, इसका क्लैरिटी ग्रेड से संबंध नहीं है, ये सिर्फ आइडेंटिफिकेशन फीचर है और इसका कोई मतलब नहीं है। और तो दोस्तों क्या देखा, जो कट ग्रेड में 18 पैरामीटर्स होते हैं, ये 18 Parameters रिपोर्ट में मेंशन नहीं है। मैंने उस वक्त भी कहा था पिछले वीडियो में कि सिर्फ 12 Parameters मेंशन होते हैं, 6 Parameters मेंशन नहीं होते। एक बार शॉर्ट में समझ लेते हैं वो 6 Parameters कौन कौन से हैं। ब्राइटनेस, पैटर्न, फायर, ये अपने आप में अलग अलग तीन Parameters हैं जिसको नेक्ड आई से देखा जाता है और ये जान है पूरे कट ग्रेड का। Painting, digging, overweight percentage and chart grade, ये तीन और Parameters हैं। तो ये छह Parameters रिपोर्ट में मेंशन आपको नहीं मिले, बट ये होते हैं। तो दोस्तों इस video में हमने क्या समझा, सर्टिफिकेशन को समझा, रिपोर्ट को देखने का तरीका समझा, रिपोर्ट में क्या क्या होता है हमने वो देखा, हमने colour, clarity, cut, carat weight, फिर प्लॉटिंग सिंबल्स, फिर कट ग्रेड Parameters, फिर फ्लोरेसेंस के बारे में, ऊपर Shape and Cut भी क्या होता है, ये सब हमने समझा। तो एक रिपोर्ट को देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि Diamond कैसा है। दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा आपको बताइए जरूर, मुझे कमेंट में मेंशन कीजिए आपको और क्या जानना है। आज का तो टॉपिक था, इसमें मैंने बताया, इस टॉपिक में आपको और detail में अगर कुछ समझना है मुझे comment पे लिखिए। इस video को अगर अच्छा लगा लाइक जरूर कीजिए, तो शेयर कीजिए, और हाँ, इस video को एंड होने के बाद आपको हमारे और भी चार वीडियोस का ऑप्शन मिलेंगे, उनको भी देखिए ज़रूर, आपको अच्छा लगेगा। मेरा नाम है उदय, मैं Diamond एजुकेशन देता हूँ, लैब सर्विसेज देता हूँ, कंसल्टेशन देता हूँ और Diamond प्राइसिंग पर रिसर्च भी करता हूँ। Diamond प्राइसिंग से जुड़ा हुआ कोई सवाल हो तो मुझे कॉल भी कर सकते हैं नीचे इस नंबर पे। शुक्रिया।